हेलो एवरीवन, आज है थर्ड जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Hindustan Unilever के बारे में। देखिए दो हज़ार एक सौ बीस रुपए के ऊपर शेयर ट्रेड कर रहा है। एक गिरावट यहाँ पर जरूर देखने को मिली है, लेकिन बाद में बढ़िया बाउंस बैक भी हमें देखने को मिल रहा है। Hindustan Unilever एक बेहतरीन शेयर है और काफी बड़ा दिग्गज हम इसको शेयर कह सकते हैं एफ एम सी जी सेक्टर से, और एक ट्रस्टेबल शेयर हम इसको मान सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Hindustan Unilever जब दो हज़ार एक सौ बीस रुपए के ऊपर ये शेयर अवेलेबल है तो क्या खरीदारी करना यहाँ पर सही रहेगा कि नहीं, और जो अभी काफी दिनों से हाइप मची है लोकल टू वोकल, तो उसका इसके ऊपर कितना असर पड़ेगा, उसके बारे में भी आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि Hindustan Unilever अभी दो हज़ार एक सौ बीस रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा है। पिछले एक महीने की हम बात करें तो एक महीने में साढ़े तीन परसेंट की हमें गिरावट देखने को मिली है। दो हज़ार एक सौ पिचानवे रुपए के ऊपर शेयर था, गिरावट आई, बाउंस बैक किया, गिरावट आई, बाउंस बैक किया, गिरावट आई, उसके बाद एक बहुत बड़ी रैली आई है। देखिए दो एक हजार नौ सौ सत्तर रुपए तक शेयर टूट गया था, लेकिन उसके बाद एक बढ़िया रैली आई है और आज शेयर दो हज़ार एक सौ बीस रुपए तक पहुंच चुका है। पिछले एक साल में अगर हम देखेंगे तो पंद्रह परसेंट की हमें गिरावट जरूर देखने को मिल रही है। दो हज़ार चार सौ नब्बे रुपए तक शेयर पहुंच गया था, लेकिन उसके बाद शेयर में गिरावट आई, एक हज़ार नौ सौ रुपए के आसपास पहुंच गया, लेकिन बाद में तेजी भी आई है। यहाँ पर तीन साल की हम बात करेंगे तो पिछले तीन साल में Hindustan Unilever का जो ग्राफ है आप देखिए पचानवे परसेंट का ग्रोथ है। और आप देखिए एक अच्छे शेयर की निशानी होती है कि वो इसी तरीके से आपको चार्ट देखने को मिलेगा। अगर शॉर्ट टर्म में कोई गिरावट आती भी है ना तो वो बाइंग की अपॉर्चुनिटी होती है, और बाद में शेयर वापस से रिकवर कर जाता है। बाद में थोड़ी सी भी गिरावट आई तो वो बाइंग की अपॉर्चुनिटी होती है। दस साल की अगर हम बात करें तो दस साल में Hindustan Unilever के शेयर में सात सौ पचास परसेंट से भी ज्यादा का ग्रोथ है। ढाई सौ रुपए के आसपास का यहाँ पर शेयर ट्रेड कर रहा था। एक बहुत बड़ी रैली आई, फिर गिरावट आई, फिर रैली आई, और आप देखिए शेयर ऊपर ही ऊपर दौड़ रहा है, ऊपर ही ऊपर ये शेयर दौड़ता हुआ जा रहा है और काफी अच्छे खासे प्राइस के ऊपर अभी ट्रेड कर रहा है। तो आप खुद समझ सकते हैं कि ढाई सौ रुपए का शेयर आज दो हजार रुपए तक पहुंच चुका है दस साल में, और काफी अच्छा परफॉर्मेंस भी इसने जरूर दिखाया है। लार्ज कैप स्टॉक है, चार लाख नब्बे हजार करोड़ से भी ज्यादा का इसका मार्केट कैप है। एन एस ई में अगर हम देखेंगे तो अड़तालीस लाख से भी ज्यादा का इसका वॉल्यूम ट्रेड हमें देखने को मिल रहा है। शेयर होल्डिंग की बात करेंगे अगर हम तो आप देख सकते हैं कि एफ I के पास जो होल्डिंग है वो थोड़ी सी डिक्रीज हुई है, twelve point zero four percent की होल्डिंग है एफ I के पास। म्यूचुअल फंड ने भी थोड़ी सी होल्डिंग गिराई है, two point fifty eight percent की होल्डिंग है। इंश्योरेंस कंपनी के पास three point twenty eight percent की होल्डिंग है। प्रमोटर अगर आप हम देखेंगे तो यूनिलीवर पी एल सी है, जिनके पास forty seven point forty three percent की होल्डिंग है। प्रमोटर के द्वारा एक भी शेयर गिरवी नहीं है।
तीन सौ पचास से भी ज़्यादा म्यूचुअल फंड ने अपना पैसा लगाया है। यहाँ पर एक हज़ार दो सौ पैंसठ जितने एफ आई यहाँ पर इन्वेस्टेड है। हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर की बात करें तो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर है जिनके पास one point three five percent की बढ़िया होल्डिंग है। इंडिविजुअल इन्वेस्टर होल्डिंग ग्यारह पॉइंट ज़ीरो दो परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। सात सौ परसेंट का डिविडेंड पे कर रहा है, मतलब पर शेयर आपको सात रुपए मिल रहे हैं और बढ़िया डिविडेंड पे किया है इसने। Hindustan Unilever की अगर मैं बात करूं तो आप देख सकते हैं कि कंपनी की रेटिंग काफी अच्छी दिखाई दे रही है अभी भी। और देखिए एफ एम सी जी सेक्टर से जुड़ी हुई ये कंपनी है और ऐसी प्रोडक्ट बनाती है कि जिसके बिना आप रह नहीं सकते हो, ठीक है। अगर चाहे कितनी भी मंदी आ जाए, इनकी प्रोडक्ट की जो डिमांड है वो तो कम नहीं ही होगी और उसके बारे में हम काफी ज्यादा डिस्कस कर चुके हैं। Hindustan Unilever की ये वेबसाइट है, अगर आप चाहें तो मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ। इनकी जो ब्रांड्स है अगर उनके ऊपर जाएंगे तो कंपनी की प्रोडक्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगी और वाकई में आप खुद सोचेंगे कि भैया कितनी दमदार प्रोडक्ट है। यहाँ पर बूस्ट की बात करें, अगेन एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। क्लिफ है, कंफर्ट है, कॉर्नेटो आइसक्रीम और चॉकलेट्स की काफी बड़ी ये ब्रांड बन चुकी है। डव अगेन सोप और शैम्पू इसके काफी ज्यादा लाजवाब देखने को मिलते हैं, काफी ज्यादा बिक्री भी होती है। हॉर्लिक्स के अलग अलग यहाँ पर ब्रांड आपको मिल जाएगी, Knorr soap, Lifebuoy, green tea, Magnum, Lux, Horlicks, Pepsodent, देखिए काफी सारी वेरियस प्रोडक्ट यहाँ पर है। पॉन्स आप देख सकते हैं, सनसिल्क देखिए, शॉर्ट देखिए, ट्रेसेमे देखिए, अगेन काफी बड़ी व्हील, वैसलीन, ब्रू, उसके साथ साथ आप देखिए क्लोजअप एक बढ़िया product, Domex, Fair and Lovely, Lakme, Pears, Rin, Surf Excel, एक से एक दमदार ऐसे प्रोडक्ट जो आप अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में इस्तेमाल करते हैं। Vim again, Three Roses, Red Label, Taj Mahal, उसके साथ क्लिनिक प्लस, लाइट एटीन, किसान, इंदुलेखा, अगेन ये भी इन्हीं की प्रोडक्ट है। क्वालिटी वॉल्स, भैया आइसक्रीम काफी लोग खाते हैं और काफी बड़ा इनका मार्केट भी है। लिरिल हो गया, रेक्सोना हो गया, तो काफी बड़ी इनकी प्रोडक्ट है। और ये प्रोडक्ट अगर आप अपने घर में भी अगर आप देखेंगे तो आपको इनकी कई सारी प्रोडक्ट आपके घर में ही देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर अगर हम बात करें तो आपको देख सकते हैं कि पी थोड़ा हाई जरूर है, seventy four point zero three है, जबकि इंडस्ट्री पी है सिक्सटी फोर पॉइंट सिक्सटी के आसपास है, बुक वैल्यू थर्टी फोर के आसपास है, price to book value sixty one point ninety six है, E P S twenty eight point sixty eight के आसपास है और डिविडेंड भी अगर हम देखें तो दो हज़ार पाँच सौ परसेंट है, फिफ्टी फाइव के आसपास की डिलीवरीज है। According to Money Control user twenty three percent लोग यहाँ पर खरीदने की सलाह दे रहे हैं, जबकि सेवेंटी सेवन परसेंट लोग बेचने की सलाह दे रहे हैं। और रीजन ये है कि अभी एक बहुत बड़ा कैंपेन चला है लोकल टू वोकल, मतलब लोग प्रीफर कर रहे हैं कि भैया आप इंडिया में बनी हुई चीजों का ही इस्तेमाल करें। और इसी के चलते देखिए अगर Hindustan Unilever, भले नाम हिंदुस्तान है लेकिन अभी भी कंपनी इंडियन तो नहीं है, ठीक है, कंपनी इंडियन नहीं है और यही एक वजह है कि एक बहुत बड़ा इनको नुकसान देखने को मिला है। अगर आप देखें तो Hindustan Unilever ने काफ़ी सारी जो किट है, टेस्टिंग किट, वो भी डोनेट करी है, काफी ज्यादा डोनेशन भी इन्होंने पे दिया है। उनतीस वेंटिलेटर्स भी उन्होंने गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में डोनेट किए हैं। यहाँ पर हम अगर बात करें तो मार्च क्वार्टर में अगर देखें तो बढ़िया इनके नतीजे थे। एक हज़ार पाँच सौ बारह करोड़ का इनको मुनाफा हुआ था, जबकि इससे पहले कंपनी ने एक हज़ार छह सौ तीस करोड़ का प्रॉफिट कमाया था। इससे पहले एक हज़ार आठ सौ अठारह करोड़ का प्रॉफिट था, इससे पहले एक हज़ार सात सौ पचानवे करोड़ का प्रॉफिट था, इससे पहले एक हज़ार पाँच सौ पचहत्तर करोड़ का प्रॉफिट था। तो मैं मानता हूं कि मार्च के नतीजे कम थे पिछले चार क्वार्टर के कंपैरिजन में, लेकिन उसके बावजूद एक चीज यहाँ पर यह है कि देखिए लॉकडाउन लगा था और उसके चलते थोड़ा सा बिजनेस इनका अफेक्ट भी हुआ था। नेट सेल्स भी देखिए दस हज़ार करोड़ के नेट सेल्स देखने को मिलते थे, जबकि मार्च में नौ हज़ार दो सौ करोड़ के नेट सेल्स थे। तो नेट सेल्स भी गिरे थे, नेट प्रॉफिट भी गिरा था। रीजन ये था कि मार्च में लॉकडाउन लगा था और लॉकडाउन में इनका थोड़ा सा नुकसान यहाँ पर जरूर हुआ था। हालांकि जून में और बुरे नतीजे आने आ सकते हैं, ऐसा अभी से रिपोर्ट सामने आ रही है। यहाँ पर देखिए प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग गिराई है, sixty seven point eighteen percent की जो होल्डिंग थी अब वो sixty one point ninety percent के आसपास की होल्डिंग देखने को मिली है। प्रमोटर के द्वारा एक भी शेयर गिरवी नहीं है। एफ I S की अगर हम बात करें तो एफ I S ने भी होल्डिंग गिराई है, ट्वेल्व पॉइंट फोर्टी परसेंट की holding twelve point zero four percent तक हो चुकी है, मतलब थोड़ी सी होल्डिंग एफ I S ने भी यहाँ पर गिराई है। म्यूचुअल फंड ने थोड़ी सी होल्डिंग इंक्रीज की है, two point twenty one percent की होल्डिंग आज two point fifty eight percent के आसपास देखने को मिली है। इंश्योरेंस कंपनी ने होल्डिंग गिराई है, four point zero eight percent की holding three point twenty eight percent के आसपास देखने को मिल रही है। ओवरऑल मैं कहूँ तो Hindustan Unilever एक बहुत बड़ी ब्रांड है, काफी बड़ा नाम है इनका। लोकल टू वोकल के चलते थोड़ी सी यहाँ पर हमें गिरावट देखने को मिल सकती है, लेकिन मैं यही कहूंगा कि ये वो शेयर है जिसको अगर आप एक दो साल के लिए होल्ड करके रखेंगे तो आराम से ये तीन हजार रुपए के ऊपर आपको ट्रेड करता दिखाएगा, क्योंकि इतनी बढ़िया इनकी प्रोडक्ट होती है। भले ही कुछ वक्त के लिए शायद थोड़ा सा सेंटिमेंट यहाँ पर काम कर जाएगा, लेकिन थोड़े वक्त बाद मुझे लगता है कि जो बिक्री होगी वो काफी ज्यादा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी इनकी। और धीरे धीरे लॉकडाउन खुलने लगा है, धीरे धीरे जो इनका कामकाज है वो शुरू होने लगा है, धीरे धीरे जो सप्लाई चेन है वो भी शुरू हो चुकी है। तो उम्मीद करते हैं कि एक काफी बड़ी रैली भी हमें थोड़ी देर बाद में यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। ओवरऑल मैं इतना ही कहूंगा कि अगर आपने खरीदारी की है तो बने रहे। अगर आपका नजरिया यहाँ पर एक डेढ़ साल का है तो पैनिक करने की जरूरत नहीं, आराम से ये शेयर आपको तीन हजार रुपए के ऊपर ट्रेड करता हुआ दिख जाएगा। पैनिक करने की बिल्कुल भी यहाँ पर जरूरत नहीं है। निवेशित है, खरीदा है तो बने रहे, और अगर हल्की सी गिरावट आती भी है ना तो हर गिरावट पे यहाँ पर बाइंग करनी चाहिए, ये मेरा मानना है। Hindustan Unilever एक ऐसा शेयर है जिसमें हर गिरावट पर आप बाइंग करिए, कोई टेंशन यहाँ पर लेने की जरूरत नहीं है। जरूर शेयर अच्छा परफॉर्मेंस करता हुआ आपको आने वाले दिनों में मिल जाएगा। उसके साथ साथ अगर आपने खरीदारी नहीं भी की है तो भी आप यहाँ पर खरीदारी कर सकते हैं, लेकिन शर्त सिर्फ इतनी है कि आप यहाँ पर एक साथ सारे के सारे शेयर्स खरीदने की गलती बिल्कुल भी बिल्कुल भी ना करें।
छोटी क्वांटिटी खरीदे, जैसे कि अगर आपको यहाँ पर दस शेयर खरीदने हैं तो पहले सिर्फ दो शेयर खरीदे, ठीक है, उसके बाद वेट करें, अगर गिरावट आती है तो और दो क्वांटिटी खरीद लीजिए, फिर वेट करें, थोड़ी और गिरावट आती है तो थोड़ी और दो तीन क्वांटिटी खरीदिए, फिर वेट करें। हर गिरावट पर यहाँ पर अगर आप खरीदारी करेंगे और कम से कम एक डेढ़ साल का अगर आप यहाँ पर प्लान लेके चलेंगे तो ज़रूर आप एक अच्छे खासे प्रॉफिट के ऊपर बैठे दिखाई देंगे कुछ सालों में। क्योंकि लॉकडाउन लगा है कोविड नाइन्टीन की वजह से, अभी अगर हम बात करें तो बाकी सेक्टर में थोड़ी सी गिरावट आ सकती है, लेकिन एफ एम सी जी एक ऐसा सेक्टर है जो कभी भी मंदी नहीं आएगी। जब भी अगर सिचुएशन टेंस होगी, लोग बाकी चीज़ों में कर आ, क्या करेंगे, पैसा उतना ज़्यादा खर्च नहीं करेंगे, लेकिन लेकिन लोग सबसे बड़ा जो खर्चा करेंगे वो अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगियों में करेंगे, और उसमें जो सबसे बड़ा नाम है वो डेफिनेटली Hindustan Unilever यहाँ पर शामिल है। तो खरीदा है तो बने रहे और नहीं खरीदा है तो खरीदारी करें, बस एस I P mode में खरीदारी करें, हर गिरावट पर खरीदारी करें, पैनिक करने की जरूरत नहीं है। तो इसी से इसी के साथ वीडियो को एंड करूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Hindustan Unilever के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.